दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे गेजट्स के बारे में जो की फोटोग्राफी के लिए काफी ज़्यदा जाने चाहते हैं तो अगर आप एक वीडियो क्रियेटर हैं या फिर फोटोग्राफर हैं तो आपको आज की वीडियो पूली एकदम ध्यान से देखनी चाहिए क्योंकि इस सीरीज में होंगे एक से बढ़कर एक कमाल की गैजट जिने की आप अपनी जरुवत के हिसाब से इस्तिमाल कर सकते हैं तो फटाफट चैनल को सबस्क्राइब करिएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और कोई गैजट बहुत ज़्यादा पसंद आए तो फटाफट उसका नाम लेकर कमेंट करके बताएगा कि आपको वो गैजट कैसा लगा है फिलाल देखते हैं कि कौन रहता है इस लिस्ट के सबसे निचले पाइदान पर बहुत से लोगों को आपने देखा होगा सिनेमेटिक फोटोग्राफी करते हुए जहां पर आपको ऐसे तरह तरीके की इमेज़ेस देखने को मिलती हैं जिने की बिना किसी फिल्टर के खींचा गया है तो अगर आप फोटोग्राफी पसंद करते हैं तो ये चीज़ आपको काफी इंट्रस्टिंग लगने वाली है देखने में तो ये एकदम काच की बॉल होती है लेकिन आपकी कैमरा के लिए ये एक ऐसे लेंस का काम करेगी जिसमें की बहुत सारी डिटेल्स आपको इस छोटी सी गोले के अंदर देखने को मिलेगी अगर आप व्लॉगिंग करना पसंद करते हैं और खास तोर पर मुबाइल फोन से रिकॉर्डिंग करते हैं तो कहीं न कहीं आपको एक गिंबल की जरुवत होती है जिससे कि आपकी फुटेज एकदम इस्टेबिलाइज हो इस गिंबल की खास बात ये होती है कि इसमें आपको एक मैगनेटिक माउंट दे रखा होता है जिससे कि फोन अटैच करना बहुत आसान हो जाता है याने कि जैसे ही आपको वीडियो बनानी है फटाफट ओपेन करिए फोन को खटाक से इसमें चिपकाईए और फोन आपका त्यार हो जाएगा व्लॉगिंग के लिए तो इस तरीके के गैजट कैसा लगा है आप कमेंड करके मुझे बताईएगा दोस्तो एक फोटोग्राफर को फ्लैश लाइट की बहुत ज़्यादा जुरुत परती है और वीडियोग्राफर को एक चाहिए होती है फोकस लाइट लेकिन अगर आप चाहती है एक ऐसी लाइट जो दोनों का ही काम कर पाए तो इस्तेमाल कर सकते हैं आप इस तरीके की लाइटिंग को जुगार से वही इसके पीछे की तरफ आपको एक छोटी सी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी जहां पर आपको बैक्टरी से लेटे डिटेल देखने को मिल जाएगी यह आपको कितना बैकप देने वाली है सिंगल चार्ज पर लगभग आप इसे 3-3.5 घंटों तक इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि अपने आप में एक कमाल की बात रहेगी वही इसकी लिमिनिर्स इंटेंस्टी यानि की ब्राइटनेस को भी आप अज़ेस्ट कर सकते हैं तो अगर आप चाहते हैं बातरीन फोटोग्राफी करना अपने मोबाइल फोन या फिक कैमराज के साथ और उसके लिए एक बातरीन फोकस लाइट चाहते हैं तो मेरे हिसाब से ये एकदम परफेक्ट ऑप्चन होने वाला है आपके लिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे करूँगा एक छोटी सी रिक्वेस्ट जिसमें आपको कमेंट करके मुझे ये बताना है कि आप अपने चैनल न्यू टेक गैजट पर किस तरीकी की वीडियोस और दिखना चाहते हैं यानि कि अगर आपके दिवाक में चल रही हो कोई स्पेशल कैटेगरी जैसे स्टुटेंट गैजट, साइन्स गैजट या फिर ट्वाइग गैजट तो ये चीज़ आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं फिलाल देखते हैं कि कौन-कौन बचा है अभी इस सीरीज में आगे दोस्तो सेल्फी स्टिक तो आपने काफी सारे इस्तेमाल करी होगी लेकिन ये सेल्फी स्टिक देखकर वाकई आप इसके दिवाने हो जाएंगे क्योंकि इसमें आपको मिलते हैं किसी भी नॉर्मल सेल्फी स्टिक से कहीं ज्यादा फंक्शन जैसे कि इसमें आपको बटन कंट्रोज दे रखे होते हैं जिससे कि आप अपने कैमरा एप को कंट्रोल कर सकते हैं exposure के साथ साथ आप अपने camera की direction और साथी zoom angle को भी adjust कर पाएंगे साथी अगर आप चाहें तो आप अपने camera angle को भी control कर सकते हैं बिना phone को छुए ही यानि कि इसका camera mount भी movable होता है जिसे कि आप अपनी button से ही control कर पाएंगे इसकी उपर की तरफ एक छोटी सी light लगी होती है जो कि से खास बनाती है जो कि कही न कहीं रात के समय में photography के लिए बहुत ही मज़ेदार रहेगी इस light की भी तीन brightness level होते हैं जिसे कि आप अपने हिसाब से ही control कर सकते हैं तो अगर आप चाहते हैं एक ऐसी selfie stick जो की काफी सारे features आपको दे तो इस gadget को try करके देखेगा जिसके link description box में आपको देखने को मिलेंगे नमबर 11 गोरिला पॉट मोबाइल रिग दोस्तो गोरिला पॉट का इस्तेमाल तो काफी सारे लोग करते हैं vlogging के लिए जो की काफी ज़्यादा light weight रहते हैं और आपके phone या फिर camera के लिए सुरक्षित भी तो अगर आप भी कुछ ऐसा करते हैं तो एक पर इस तरीकी की gadget को try करके देखेगा अब आप ये कहेंगे कि आखे इसमें और नॉर्मल गोरिला पॉट में अंतर क्या होता है तो दोस्तों वो यहाँ पर आपको clear होने वाला है इसमें दो आपको अलग से arm दे रखी होती हैं जहां पर आप LED lights को set कर सकते हैं यानि कि अ दोस्तों अगर आप एक vlogger है या फिर explorer है यानि कि अगर आप cameras वगरा के इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं अपने काम में और आपको बाहर कहीं जाना पड़ता है उनको लेकर तो कहीं न कहीं अलग-अलग cameras को use करने में बार बार उनको back से निकालना पड़ता है फिर उनमें र कि काफी सारे cameras को attach कर पाएंगे लेकिन इसके users सिर्फ यहीं तक खत्म नहीं हो जाते अगर आपके पास camera stand है या फिर tripod वगरा है तो वो भी आप आसानी से इस belt में attach कर सकते हैं इसमें locking mechanism भी होता है यानि कि camera लगाने के बाद जैसे ही आप उसे rotate कराते है नीचे के तरफ तो वो फौरन खुद बखुद ही lock हो जाएगा और जब भी आपको उसका use हो तो बस rotate करिए हलका सा और आपका camera बाहर आ जाता है तो कमाल का रहता है यह gadget जो कहीं न कहीं आपके काम को आसान बनाएगा तो इसके लिए एक like तू चाहिए ही चाहिए मेरे को camera के lenses में आपको काफी सारे filters को attach करना पड़ता है जिससे कि आप अलग-अलग effect देख सकें साथी साथ कभी-कभी safety के लिए भी हम लोग filters को apply करते हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं एक ऐसा filter जिससे कि आप जब चाहें तब हटा दे और जब चाहें तब लगा ले तो यह gadget आप के लिए काफी कमाल करेगा यह एक ऐसा attachment होता है जिसमें कि आपको filters के option दे रखे होते हैं और जब आप उन्हें इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो बस इसमें पूरे attachment को खोलने की जरुवत नहीं पड़ेगी आप इसके filter वाले हिससे को उपर की तरफ कर देते हैं जिसके बाद आपका lens एकदम open हो जाता है तो इस तरीके से बार बार आपको filters को हटाना नहीं पड़ेगा आप आसानी से अपने camera का इस्तेमाल freely कर पाएंगे दूस्तो अगर आप mobile phone से कोई video record कर रहे हो तो अकसर ऐसा होता है कि हाथ हालका फुलका हिलते रहती हैं जिसकी वज़े से footage काफी ज़दा unstabilize हो जाती है जो कि कहीं न कहीं देखने में भी अच्छी नहीं लगती तो अगर आप चाहें तो try करके देख सकते हैं इस तरीके के gadget को जो कि कहीं न कहीं आपको एक बहतरीन grip देता है जिससे कि आप अपने mobile phone या फिर छोटे मोटे gopro cameras वगरा को इसमें लगा पाएं जिससे कि कहीं न कहीं आपकी footage काफी ज़दा stabilize रहेगी साथी साथ दोस्तों ये आपको बहतरीन grip देता है जिससे कि आपको phone पकड़ना और भी ज़्यादा आसान हो चाहेगा जिससे कि आप और भी clear photos वगरा capture कर सकते हैं तो कमाल का रहता है ये gadget जो कि देखने में भले ही छोटा लग रहा हो लेकिन इसके users काफी broad है दोस्तों वैसे तो DJI के drones काफी ज़्यादा पॉपलर हैं वीडियोग्राफी के मामले में आपने शादी वेगर में भी DJI के drones को अक्सर देखा होगा हवा में उड़ते हुए तो अगर आप चाहते हैं एक ऐसा drone जो की size में थोड़ा सा छोटा हो और आपको बहतरीन quality की footage दे तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस gadget को इसमें 20 मेगा पिक्सल का एक चोटा सा camera होता है जो की hybrid zoom को support करता है साथी साथ दोस्तों इसमें high dynamic range की वीडियोग्राफी आपको देखने को मिलेगी जिससे की colors बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं देखने में इस camera में inbuilt होता है 3-axis gimbal stabilization जिससे की आपकी footage काफी stabilize रहती है साथी साथ zooming quality भी बहुत ज़्यादा शानदार रहेगी यह 100 meter की distance से भी बहुत अच्छी से focus कर सकता है अपने subject को तो अगर आप चाहते हैं एक ऐसा drone जिसका इस्तेमाल आप अपनी personal photography के लिए कर सकें साथी साथ cinematic shots भी ले सकें तो इस्तेमा बार ना तो उने bag में डालेंगे और ना तो उसे हाथ में पकड़े रहेंगे तो अगर आप चाहें तो try कर सकते हैं इस तरीकी के attachment को जिसे की आपको अपने backpack या फिर बेल्ट में लगाना होगा जिसके बाद आसानी से camera आप उसमें टिका सकते हैं इस छोटे से attachment की खास बात परसनली थोड़ा सा interesting लगा है तो फटा फट इसे एक like तो मिलना ही चाहिए दोस्तो नमबर 5 Lumix Z100 आजकल mirrorless का आगे है जमाना ऐसे में अगर आप चाहते हैं एक ऐसा छोटा सा mirrorless camera जिसका इस्तेमाल आप vlogging के लिए कर पाएं तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके की camera को इसकी खास बात ये रहती है कि इसका size काफी जदा compact होता है mirrorless होने की वज़े से साथी light weight होने की वज़े से आप इसका इस्तेमाल vlogging के लिए कर पाएंगे इसमें एक कमाल की चीज़ और रहती है वो रहती है इसका recording system इसमें आपो multiple direction के लिए अलग-अलग recording के लिए modes दे रखे होते ह जैसे कि आप इसे dual mode, omnidirectional mode या फिर cordoid mode पर इस्तेमाल कर सकते हैं साथी इसमें screen tilt का भी feature दे रखा होता है जो कि एक vlogger के लिए काफी ज़्यादा importance रखता है तो अगर आप एक camera चाहते हैं अपने personal use के लिए तो ये camera आपके लिए एकदम sufficient रहेगा अगर आप एक photographer या फिर videographer हैं तो आपको ये बात पता होगी कि इस काम में editing कितने ज़्यादा माइने रखती है इसके लिए आपको software की सही तरीके से knowledge होना काफी ज़्यादा जरूरी होता है बहुत सारे ऐसे shortcut keys होती है या फिर बहुत सारी चीज़े होती है जिने आप अपन भी लगी होती है जहां पर आप customize कर सकते हैं अलग-अलग तरीके के option को यानि कि जिन option को आप ज़्यादा use कर सकते हैं उन्हें यहाँ पर shortcut के तोर पर इस्तेमाल कर पाएंगे तो कमाल करेता है ये gadget जो कि कहीं न कहीं आपके editing के काम भो काफी आसान बना देगा दूस्तो फोटोग्राफी के काम में एक चीज़ आपने गौर करी होगी कि जो आपके camera में memory card पड़ता है वो बहुत जल्दी फिल हो जाता है इसकी वज़ाई ये होती है कि जो भी file बनती है उसका size काफी ज़्यादा बड़ा होता है या तो आपके पास एक perfect hard disk होनी चाहिए जिसमें कि आप उसे transfer कर सकें और transfer करने के लिए कम से कम आपको एक laptop की जरुवत तो पड़ेगी ही पड़ेगी तो अगर आप चाहें तो try करके देख सकते हैं इस तरीकी के storage device को जो की बहुत ही ज़्यादा best रहता है आपके लिए दूस्तो इसकी खास बात यहोगी कि इसमें आगर आप अपने card का backup लेना चाहते हैं तो आपको किसी भी laptop या फिर ऐसी device के जरुवत नहीं पड़ती है बस अपने card को लगाए इसमें आपको एक छोटी सी display देखने को मल जाएगी जिससे की फटा फटा backup ले सकते हैं और वहीं इसका एक mobile app भी दे रखा होता है जहां से आप फाइल को organize और edit भी कर पाएंगे तो कमाल का gadget रहता है अगर आप भी चाहें तो try करके इसे देख सकते हैं दोस्तो अगर आप अपने camera के लिए gimbal चाहते हैं तो normal जो camera के gimbal आते हैं वो size में काफी ज़दा बड़े और भारी भर कम होते हैं नॉर्मल आप single head तो लगबग उन्हें इस्तिमाल कर ही नहीं सकते हैं लेकिन अगर आप try करके देखते हैं इस तरीके के gimbal को तो ये खास तोर पर जाना चाता है आपने light weight होने के लिए इसे आप पूरी तरीके से fold कर सकते हैं जिसे कि आपके backpack में भी आसानी से आजाएगा और जोर्वत पढ़ने पर जब आप इसे open करते हैं तो ये अपना काम बखु भी करता है इसमें आपको बहुत सारे modes भी देखने को मिल जाएंगे जिसे कि sports mode या फिर cinematic shots के हिसाब से आप अलग अलग तरीके से इसे use कर पाएं साथी ये आपको mobile app control भी देता है जिसे कि आप इसे control कर सकते हैं तो ये एक additional इसका feature रहता है तो अगर आप चाहते हैं एक ऐसा gimbal stabilizer जिसे कि आप अपने DSLR बगेरा को आसानी से इस्तेमाल कर सके तो मेरे हिसाब से एक दम perfect option रहेगा ये आपके लिए नमबर वन पोलराइड मीनी इंस्तेंट प्रिंटर दूस्तों बात photographic gadget की चल रही हो तो ऐसे में कहीं न कहीं हम printer को कैसे मिस कर दें क्योंकि किसी भी फोटो का असली मजा तो जब तक उसे हाथ में ना लिलो तब तक नहीं होता है तो अगर आप चाहें तो ट्र लेकिन अगर आपके पास होगा यह चोटा सा इंस्तेंट प्रिंटर तो फटाफट इसके mobile app से इसे connect कराएंगे जिसके बाद आप आसानी से धीर सारे प्रिंट निकाल सकते हैं इस gadget की मदद से तो मुझे तो यह gadget काफी interesting लगा है आपको कैसा लगा है यह बात आप हमें कमें प्रिंट की कीमत या फिर उन्हें खरीदना चाहते हैं तो डिस्कप्शन बॉक्स में आपको उनके लिंक्स देखने को मिल जाएंगे फिलाल तब तक के लिए हमें एज़ाज़ दीजे नमस्कार दोस्तों जय हिंद